नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे टिप्स, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। जी हाँ दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद वाली चीज़ें बताते हैं और हमारे उपाय आयुर्वेदिक के होते हैं, नहीं तो आपको कोई नुकसान नहीं होता। तो दोस्तों, आज हम आपको अखरोट के बारे में बताएंगे कि अखरोट कितना फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में बेसिकली हम आपको ये बताएंगे कि अखरोट को आपको कब, क्यों और कैसे खाना चाहिए और इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, यदि आप ताकत बढ़ाना चाहते हैं, अपने दिमाग को तेज़ करना चाहते हैं, जोड़ों के दर्द को ठीक करना चाहते हैं, तो आपके लिए अखरोट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, यदि आप अखरोट खा रहे हैं तो आप अखरोट खाते समय आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, तो यहाँ कहीं ना कहीं आपके खाने में प्रॉब्लम है। यदि आप अखरोट को सही ढंग से नहीं खा रहे हैं तो तभी आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। यदि आप अखरोट को ठीक ढंग से खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ फ़ायदा होगा। दोस्तों, यदि आप आयुर्वेदिक के बताए हुए उपायों का इस्तेमाल करेंगे और उसी उपाय से आप अखरोट खाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। चलिए अब मैं आपको अखरोट के कुछ फ़ायदों के बारे में बताती हूँ। अखरोट खाने से हम वजन घटाने में बहुत ज़्यादा सहायता मिलती है। अगर आप अखरोट से वजन घटाना चाहती हैं तो आपके लिए अखरोट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अखरोट खाने से हम अपने आप को रिलैक्स महसूस कराते हैं और हमारी नींद भी नहीं आती और हमारी नींद तो गायब ही हो जाती है। अखरोट खाने से हमारा दिल एक्टिव रहता है और हमें इससे बहुत ज़्यादा ताकत मिलती है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो दिल के एक्टिव बनाए रखने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। अखरोट खाने से हमें मधुमेह में भी खतरा नहीं होता और यह इसे हमें बहुत ज़्यादा बचाव रखता है, तो इसे हमें खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अखरोट के बहुत ज़्यादा फ़ायदे माने जाते हैं। अखरोट खाने से हमारा दिमाग तेज होता है, इसीलिए इसे अखरोट को ब्रेन फूड भी कहा जाता है, क्योंकि अखरोट में विटामिन ई होता है। अखरोट का सेवन करने से हम पेट के कैंसर से भी बच सकते हैं। अखरोट खाने से हमारी लाइफ बढ़ती है और हमारे जीवन में ऊर्जा आती है। गर्भवती महिलाओं के लिए अखरोट खाना बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि इससे बच्चे को बहुत ज़्यादा एनर्जी मिलती है और इसमें पोषक तत्व भी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। अखरोट खाने से चिंता यानी तनाव भी बहुत ज़्यादा कम होता है और शरीर का ब्लड प्रेशर भी नियमित रूप से ठीक रहता है। अखरोट खाने से महिलाओं का स्तन शेड्यूल और स्वास्थ्य रहता है। नियमित रूप से अखरोट खाने से हमारी हड्डियां मजबूत रहती है और स्वास्थ्य भी रहती है। अखरोट का नियमित रूप से सेवन करने से स्पर्म अकाउंट्स बढ़ता है, जिससे हमें खाने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक होता है।
इसलिए हमारे लिए अखरोट खाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नियमित रूप से अखरोट का सेवन करने से बालों में, स्किन और दांतों में हेल्दी रहते हैं। बाल भी और स्किन भी हमारी बहुत ज़्यादा तरोताज़ा रहती है और हमारी स्किन ग्लो भी करती है और हमें कोई बीमारी भी नहीं होती है। दोस्तों, ये तो थे सारे फ़ायदे। अब हम इसकी विधि जान लेते हैं। पंद्रह ग्राम अखरोट को एक गिलास दूध में डालकर उबालना शुरू कीजिए। उबालने के बाद पिसी हुई मिश्री को इसमें मिला लीजिए। ध्यान रहे कि चीनी जो आजकल बाज़ारों में आती है वो नहीं डालनी। मिश्री को पीस लीजिए और वो इसमें डालनी है। अब इसमें तीन से दो ग्राम केसर मिलाकर इसकी पत्तियों को उबाल लीजिए। इसमें अच्छे से उबाल लें और इसको अच्छे से गर्म कर लें। अभी इसे मिश्र को सुहाता सुहाता गरम गरम पिए। अब इसे पूरा चाय की तरह गरम गरम पीना है। इससे आपको बहुत ज़्यादा शक्ति मिलती है और आपका शरीर बहुत ज़्यादा चुस्त दुरुस्त भी रहता है। चलिए दोस्तों, अब हम आपको दूसरे उपाय के बारे में बता देते हैं। आठ अखरोट की गिरियों को चार बादाम की गिरियाँ मिलाकर दस मुनक्के यानी कि मुनक्के के आपको बीज निकाल लेने हैं। इन तीनों को एक साथ खाकर ऊपर ऊपर से गर्म दूध को पी ले और इसका मिश्र बना लें और उसको पी लें। इसको मिश्र को पीने से बूढ़े व जवानों में बहुत ज़्यादा शक्ति आती है। तो दोस्तों, देखा आपने कि आपको कैसे इसका प्रयोग करना है और आपके लिए कितना फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों, अखरोट का सभी को सेवन करना चाहिए। तो दोस्तों, मेरे भी इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग अखरोट का सेवन ज़रूर करें और मेरे इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें, क्योंकि हमें ऐसी कुछ वीडियोस बनाने की और ज़्यादा प्रेरणा मिलती है। तो दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे ही हेल्थ के टिप्स और ट्रिक्स लेकर आते रहते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।